बर्ड हेल्थ डे विश्व स्वास्ति दिवस हर साल साथ अप्रेल को मनाय जाता है इसका मुख्य उद्देश है कि दुनिया में सभी को न सिर्फ अपने स्वास्ति के प्रती चागरोख होना चाहिए बल्कि सभी तक स्वास्ति सिवाएं भी पहुँशनी चाहिए आज इस समय जब पूरी दुनिया कोरोना वाइरस के संकरमण की खत्रे से जूच रही है ऐसे में अपने स्वास्ति के प्रती हमें जागरोख होना बहुत जरूरी है बिश्व स्वास्ति दिवस को मनाते हुए आज हम आपको मिलवाएंगे कॉर्डियोलोजी डॉक्टर चेतन राठी से और जानेंगे स्वास्ति को लेकर हमें क्या-क्या उपाय करना चाहिए बिल्दिंग हेल्दियर एंड फेरर एंवार्मेंट फॉर एवरिवन ये इस साल का जो वर्ल्ड हेल्थ दे है उसकी थिम डिसाइड की गई है जबी भी हेल्थ की बात आती है सबको लगता है हेल्थ इंपोर्टन है मिन्स पेशन को कोई हार्ट की कंडिशन ना हो वो बहुत जरूरी है बट ऐसा नहीं है जिस तरह हार्ट की कंडिशन इंपोर्टन है उसी तरह मेंटल बैलेंस भी इंपोर्टन है इसलिए जो पेशन्स होते हैं उन्होंने तो अपना ध्यान रखना ही चाहिए और उसके अलावा बाकी लोगों ने भी अपने रेगुलर अपने के लिए सबसे इंपोर्टन आपका डायेट आप जो डायेट में लेते आपका जो आहार है वो संतोलित रहना चीए ताकि आपकी रोग प्रतिकरक शमता अच्छे से इंप्रूव हो डायेट के लावा आपको एक डेली कम से कम आठ गंटे की नीन लेना बहुत होता है जब तक आप तनाव से दूर ना हो पाएंगे तब तक आप खुद को मेंटली और फिजिकली फिट नहीं रख पाएंगे इसके अलावा रेगुलर एक्जरसाइज करना योगा सन प्रानायम यह अपने अथने लाइट में बहुत ज़रूरी है मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ कि दोनों इंप्रू करने के लिए यह सब चीजे करना बहुत उचीत होता है अगर आप रेगुलर ली उतना कर रहे है तो आपका मेंटल और फिजिकल हेल्थ जिस तरीके से इंप्रू होंगा इसका चौप आप मुझे देंगे रैदर दन मैं आपको बताओं डिल के बादे में बात कि जाए है कि दिल की बीमारीयां बहुत स्यस्टत के हो जाती है बिल का एसाट की नहीं नहीं रहा नहीं ूमर के ऐसाट गूपर हो जाती economists time ही हमें हार्ट की कंडिशन होंगी लेकिन अभी हम रेगुलर लाइफ में भी इवन 22 साल की उमर में भी लोगों को हार्ट अटेक आके उनका एंजोग्राफियों के एंजोप्लास्टी होते वे देख रहे हैं जैसे कि मैंने आपको कहा पेशन्ट का डायेट हो गया पेशन्ट क अपने दिल और दिमार को लेकि वह ब्रहाणाद भी बता दिया है लेकिन अभी तौर चालगा है कोरोना का लोग अपने स्वास्त को ध्यान में रखके अगर एक्सराइज अगरा कर भी लेते हैं तो भी कोरोना जो है वो जीने नहीं देगा वो बात तो सही बात कही आपने लेकिन ये कोरोना ने ही लोगों को मेंटली और फ्यूजिकली हेल्दी रहने का वापस से इशारा दिया है कल देखेंगे आपकी 1,15,000 cases all over India होए और नापूर में देखेंगे तो 5,338 cases हो चुके है तो जब तक लोगों में ये चीज का importance नहीं आएंगा कि हमें कोरोना के जब जीना है तो बाकी जो precautions जो सब लोगों को पता है वो फॉलो करना जरूरी है ये मास्क भी मैंने अभी इसलिए नीचे किया है कि मैरे 6 फिट में कोई नहीं है वरना मैं भी बिना मास्क के आप से आप बात नहीं करता था सब्सक्राइब करता है अगर कोई पेशन को आगे treatment के जरूरत है तो बाकी फेंडरस में एडमिट करके treatment करता हूँ और सबसे इंपॉर्टन दिल की धर्कन का जो ट्रीक्मेंट होता है जिसे कहते है इलेक्ट्र फिजोलोजी स्टडी वह करने वाला नापूर में मैं एक मेव तदमे हूँ फिलहाल तो भी जिए जो आपका सब्जेक्ट है यह दिल की धर्कने नापना क्या मातोबूर में है इसमें इसक्या कई बार ऐसा होता है कि पेशन को दिल की धर्कन बहुत बढ़ जाती है 180, 200, 250 तक बढ़ जाती है और दवाईया लेकिन जिस पेशन में बार बार यह तकलिक होती है उस आपके आपके बारे में अगर बाक की जैने तो आपे वाहता है चुनने का ही तु एक ही था कि लोगों की सेवा करना लोगों को ठीक करना वो मेरा पैशन था इसलिए मैंने डॉक्टर फिल्ट चुनने का मैं आइस करके या फिन इंजिनर करके अभी कही तो भी बैटके वर्क फ्राम हम करके सुखी जिंदगी भी जी सकता था इसमें भी आपने अपनी स्पेशलिटी इतनी अलग बनाई कि नाकपूर में आप उन्ली एक तर्फिल्टी के लिए मैंने मेरा जो काईडियोजी का तीन साल का स्टडी उसके बाद मैंने छे मने का फिलोशिप किया मुंबई में ताकि मैं नॉर्मल काईडियोजी का काम तो कर नहीं वाला हूं उसके लावा जो एपी स्टडी है जो एरिद में आके पेशन्स होते है दिल की धरकन बढ़ने वाले पेशन्स उनका भी मैं ट्रीट्मेंट कर सकता हूं और नाकपूर के लाव मैं वर्दा में जो सावंगी में के मेडिकल कॉलेजे महां पे भी अटैच हू यह मुझे मोबाइल कर सकते है एटरुक हे गंता जो कोईड पेशन्स है और जो हाट के पूटप्स ऑफिट है उनके लिए प्ली ओड्यो कंसलिटेशन शुरू किया उन्हें ने कोविड के टाइम्स पर जब पई काया था तो मैंने स्टार्ट किया था बाहन में लोगों को ठीक करके मुझे कापी खुशे मिलते हैं लेकिन अगर आपको हाट की कंडिशन है तो ताकि आपको यह पता है कि आपको क्या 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 प्रिकॉशन घर पर लेनी है है वह आप लीजिए आप दवाया रेगुलर्ली लीजिए और आपके जो भी हाट स्पेशालिफ्ट जिन से आपकी ट्रेट्मेंट चल रही है उनसे आडियो या वीडियो कंसर्ट कीजिए जब तक बहुत इंपोर्टन ना हो आप घर से कंसर्ट कीजिए अगर कोई जाज करने की बारियाती तो आपको हॉस्पिटल जाना ही पड़े है आप सबी को हार्दिक शुब कामना है आप सबी लोग फुरक्षित रहे और हेल्दी रहे यही मेरी शुब कामना है आपसे धन्यवादे